नमस्कार, भाग्य चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र और हमारे साथ हैं पंडित शैलेंद्र पांडे जी। पंडित जी, आपका भाग्य चक्र में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आज का कार्यक्रम बहुत खास है। आज हम पंडित जी से जानेंगे कि ब्लड ग्रुप का ग्रहों से क्या संबंध है, आपका कौन सा ब्लड ग्रुप है, उसके हिसाब से कैसा आपका खान पान होना चाहिए ताकि आपका जीवन अच्छा बीते, स्वास्थ्य अच्छा रहे। इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही जानेंगे कि यदि आज आप कोई परीक्षा देने जा रहे हैं, कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं या कोई बड़ी खरीदारी करने जा रहे हैं तो क्या उपाय करके घर से निकलें ताकि आपको लाभ हो। और आपका Rashifal और लकी नंबर के अनुसार आज का लक तो जानेंगे ही। तो पंडित जी, कार्यक्रम शुरू करें तो सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की।
जी।
आज के पंचांग में क्या है खास, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है और पंडित जी आज राहु काल का समय कब से कब तक रहेगा?
जी। दिनांक पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस, दिन मंगलवार, तिथि है आश्विन शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि, नक्षत्र है पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र, रात के दस बज के आठ मिनट तक। चंद्रमा कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं शाम के चार बज के उनचास मिनट तक। राहु काल का समय शाम के लगभग तीन बजे से चार बजकर तीस मिनट तक। उत्तर दिशा की तरफ यात्रा करने की मनाही है, लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है, मजबूरी है, तो जरा सा गुड़ खाकर और भगवान का स्मरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे।
आज हम बात करेंगे ब्लड ग्रुप का ग्रहों से क्या कनेक्शन है, हमारे जीवन में किस तरह से ब्लड ग्रुप का विशेष महत्व होता है। पंडित जी, सब लोग अलग अलग ब्लड ग्रुप के होते हैं, तो ये ब्लड ग्रुप का खान पान से क्या रिश्ता है, कैसा खान पान होना चाहिए किस ब्लड ग्रुप वाले के लिए?
आज हम बात कर रहे हैं कि आपके ब्लड ग्रुप का आपके आहार से क्या संबंध है और कौन से ग्रह सामान्यतः किस तरह का ब्लड ग्रुप पैदा करते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि ब्लड ग्रुप से आपके खान-पान का क्या संबंध है।
देखिए, हम जो भी कुछ खाते हैं वो हमारे शरीर के रसायनों के साथ मिलकर प्रतिक्रिया करता है। इसका असर हमारे भोजन का हमारे मन पर और हमारे शरीर पर अलग-अलग तरीके से पड़ता है। हर व्यक्ति के ब्लड ग्रुप के अनुसार उसकी डाइट, उसका खान-पान अलग होना चाहिए, बेहतर होगा। और हर व्यक्ति का जो शरीर है, जो बेसिक निर्माण है, वो अलग-अलग होने की वजह से उनके शरीर के भोजन की मांग भी अलग-अलग होती है। जब हम अपने ब्लड ग्रुप के हिसाब से डाइट लेते हैं, अपने ब्लड ग्रुप के अनुसार भोजन करते हैं, तो एंटीजन और लेक्टिन्स दोनों मिलकर हमारे शरीर की रक्षा प्रणाली को बढ़ा देते हैं, हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं, हमें बीमारियों से बचाते हैं। सही भोजन प्रणाली से हमारे शरीर को रोग प्रतिरोधी लेक्टिन्स, यानी वो लेक्टिन्स मिलते हैं जो हमें बीमार को बचाते हैं, बीमारी से रक्षा करते हैं और हमारे शरीर की रक्षा प्रणाली को बढ़िया कर देते हैं। अगर आप अपने ब्लड ग्रुप के हिसाब से भोजन करें, ब्लड ग्रुप के हिसाब से आपकी डाइट हो, तो स्वास्थ्य में अचानक परिवर्तन आएगा और सामान्यतः आपका स्वास्थ्य बेहतर होता चला जाएगा।
आज के विषय पर चर्चा जारी रहेगी। अभी वक्त हो गया है राशियों का, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मंगल की ये राशि है। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आप क्या सावधानी बरतें और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
मेष राशि, धन लाभ के योग बन रहे हैं। संतान पक्ष की आपके उन्नति होगी। वाहन सावधानी से चलाइए। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा।
शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा क्रीम।
अब बात वृष राशि की। वृष राशि शुक्र की राशि है। वृष राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आप क्या सावधानी बरतें और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
वृषभ राशि, पारिवारिक चिंताएं आपकी दूर होंगी। रुका हुआ धन आपको मिल सकता है। किसी धार्मिक कार्य में आप व्यस्त रहेंगे। खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा हरा।
अब बात मिथुन राशि की। बुध की ये राशि है। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आप क्या सावधानी बरतें और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
मिथुन राशि, स्वास्थ्य आपका बेहतर होता जाएगा। नौकरी में आपके सुधार होगा। मानसिक चिंताएं आपकी समाप्त होंगी। हनुमान जी की अगर उपासना करें तो दिन बेहतर होगा। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा सफेद।
अगर आपका ब्लड ग्रुप ओ है तो ब्लड ग्रुप ओ वालों का संबंध किस ग्रह से है और ब्लड ग्रुप ओ वालों का खान पान कैसा होना चाहिए, पंडित जी से समझते हैं। पंडित जी, बहुत सारे लोगों का ब्लड ग्रुप ओ होता है, तो कौन सा ग्रह है जो इसमें ज़्यादा प्रभाव डालता है और इनका खान पान कैसा होना चाहिए?
अब ये जानते हैं कि अगर आपका ब्लड ग्रुप ओ है तो आपका आहार कैसा होना चाहिए। उनके शरीर में एसिडिक फॉर्मेशन ज्यादा होता है, अम्ल की मात्रा शरीर में ज्यादा होती है और ओ ब्लड ग्रुप वालों की पाचन क्षमता भी काफी अच्छी होती है। ओ वालों को अंडे, बीन्स, राजमा, अरवी और सामान्यतः साग, लीफी वेजिटेबल सूट करेंगे। ओ ब्लड ग्रुप वालों को तेल, आलू और ज्यादा मिल्क प्रोडक्ट सूट नहीं करते।
जिनकी कुंडली में शनि और राहु की प्रधानता होती है, ऐसे लोगों का ब्लड ग्रुप सामान्यतः ओ देखा गया है। यानी शनि और राहु की वजह से ओ ब्लड ग्रुप का निर्माण होता है, ज्यादातर ऐसा देखा जाता है।
अब बात कर्क राशि की। चंद्रमा की ये राशि है। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आप क्या सावधानी बरतें और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
कर्क राशि, स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखें, निर्णयों में जल्दबाजी ना करें, किसी मित्र की सहायता से आपको लाभ होगा। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड़ का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं, वो शुभ रंग आज के लिए होगा लाल।
अब बात सिंह राशि की। सूर्य की ये राशि है। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
सिंह राशि, पारिवारिक समस्याएं दूर होंगी, कारोबार में आपके लाभ होगा, यात्रा में सावधानी बनाए रखें, खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं, वो शुभ रंग आज के लिए होगा हरा।
अब बात कन्या राशि की। बुध की ये राशि है। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
कन्या राशि, स्वास्थ्य में आपके सुधार होगा, करियर में भी सुधार होगा, लेकिन काम बढ़ा रहेगा, काम की अधिकता रहेगी। हनुमान जी की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा।
शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा गुलाबी।
अब वक्त हो गया है आपके सवाल का। यदि आपके मन में सवाल है तो अवश्य पूछिए। उसके पहले आपको बता दें कि आगे आप सक्सेस मंत्र अवश्य देखिएगा, क्योंकि उसमें हम जानेंगे कि यदि आज आप कोई परीक्षा देने जा रहे हैं, कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं या कोई बड़ी खरीदारी करने जा रहे हैं तो क्या उपाय करके घर से निकलें ताकि आपको लाभ हो। इसके साथ ही ऐसा क्यों जरूर देखें आगे, क्योंकि ऐसा क्यों में दैनिक जीवन में काम आने वाली महत्वपूर्ण चीजों के बारे में हमारा शास्त्र क्या दिशा निर्देश देता है वो हम जानेंगे। और शुभ मंगल सावधान देखना ना भूलें, क्योंकि उसमें हम जानेंगे कि आज का दिन किस राशि वाले के लिए बहुत शुभ होगा और आज किस राशि वाले को बहुत सावधान रहना चाहिए। अब आपके सवाल की बात, यदि आप सवाल पूछना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर भाग्य चक्र एट the rate आज तक डॉट कॉम में भेज दें। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तो पंडित जी, सवालों के पिटारे से पहला सवाल किसका ले रहे हैं?
आज का पहला प्रश्न प्रदीप कुमार गोयल जी ने हमें लिखा है, दिल्ली से लिखते हैं। अपनी भतीजी के बारे में जानना चाहते हैं। इनकी भतीजी की जन्म तारीख है इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी, पांच बज के पंद्रह मिनट शाम को, जन्म स्थान है दिल्ली। ये पूछ रहे हैं कि मेरी भतीजी का विवाह कब होगा और कैसा रहेगा। प्रदीप जी, आपकी भतीजी की कुंडली है मीन लग्न की और मीन राशि की, महादशा चंद्रमा की और अंतरदशा बुध की चल रही है। वैसे तो मैं आपको बता दूं कि आपकी भतीजी की कुंडली में विवाह के कुछ खास योग हैं नहीं, यानी विवाह होने की संभावना इस कुंडली में बहुत ज्यादा कमजोर है। फिर भी आप चाहें तो जून पच्चीस तक आप प्रयास करके देख सकते हैं, कोशिश करके देखिए, हो सकता है सफलता मिल जाए। वैसे ज्योतिष के हिसाब से इनके विवाह होने के योग कम हैं। फिलहाल विवाह वाले मामले को हल करने के लिए एक सुझाव दिया जा सकता है कि इनको एक पन्ना बनवा के पहना दिया जाए चांदी की अंगूठी में, लगभग छह से आठ रत्ती का पन्ना चांदी की अंगूठी में, दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में, और ये पहना जाएगा बुधवार की शाम को।
और दूसरा, अपनी भतीजी को बोलें कि वो रोज सुबह एक बार विष्णु सहस्त्र नाम का अगर पाठ करे तो लाभ हो सकता है।
जिन लोगों का ब्लड ग्रुप ए है पंडित जी, उन लोगों का खान पान कैसा होना चाहिए, कौन सा ग्रह इसमें प्रमुख रोल अदा करता है?
अब उन लोगों की बात करते हैं जिनका ब्लड ग्रुप ए है, ए पॉजिटिव है या a negative है। देखिए, ए ब्लड ग्रुप जो होता है ये सेंसिटिव ब्लड ग्रुप है, संवेदनशील है और आम तौर पर जिनकी कुंडलियों में चंद्रमा प्रधान होता है या शुक्र की प्रधानता होती है, उनका ब्लड ग्रुप आम तौर पर ए पॉजिटिव या a negative होता है। ए ब्लड ग्रुप वालों के लिए सामान्यतः शाकाहारी भोजन ज्यादा उचित होता है। ए ब्लड ग्रुप वालों को ताजा और प्राकृतिक भोजन करना चाहिए, शाकाहारी भोजन पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। सभी तरह के फल, सब्जियां और अनाज इनके लिए लाभकारी माने जाते हैं। इनको मांस, मदिरा, सिरका, अचार, मिर्च और पत्ता गोभी से परहेज करना चाहिए। और अगर ये ज्यादा अल्कोहल लेने लगें या ज्यादा नॉनवेज के चक्कर में पड़ने लगें, इनका स्वास्थ्य रेगुलर खराब होना शुरू हो जाएगा।
अब बात तुला राशि की। शुक्र की ये राशि है। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
तुला राशि, धन लाभ के योग बन रहे हैं, करियर में आपके सुधार होगा, शिक्षा में सफलता मिलेगी। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा नारंगी।
अब बात वृश्चिक राशि की। मंगल की ये राशि है। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
वृश्चिक राशि, व्यर्थ की चिंता हो सकती है। निर्णयों में किसी तरह की जल्दबाजी ना करें। किसी महिला की सहायता से आपको लाभ होगा। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड़ का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा पीला।
अब बात धनु राशि की। बृहस्पति की ये राशि है। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
धनु राशि, रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। धन की स्थिति अच्छी बनी रहेगी। लिखा पढ़ी में सावधानी बनाए रखें। खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा नीला।
जिन लोगों का ब्लड ग्रुप बी है, ब्लड ग्रुप बी वालों का पंडित जी किस ग्रह से संबंध होता है और इनका खान पान कैसा होना चाहिए?
अब उनकी बात करते हैं जिनका ब्लड ग्रुप बी है, बी पॉजिटिव है या बी निगेटिव है। बी ब्लड ग्रुप जो है ये बड़ा मजबूत ब्लड ग्रुप है। आमतौर पर जिनकी कुंडलियों में बृहस्पति मजबूत हो या शनि मजबूत हो या जिनके ऊपर बृहस्पति या शनि का प्रभाव हो तो ये ब्लड ग्रुप उनका आता है। बी ब्लड ग्रुप वाले लोग लगभग सब चीजें संतुलित मात्रा में खा सकते हैं। दूध और दूध से बनी हुई चीजें इनको बहुत सूट करती हैं अगर ये कोशिश करें तो। इन्हें सी फूड, समुद्री भोजन, मछली, क्रैब, इनसे बचें। आइसक्रीम, गेहूं की चीजें और अंडे, इनसे बी ब्लड ग्रुप वालों को परहेज करना चाहिए।
और ज्यादातर ऐसा देखा गया है कि बी ब्लड ग्रुप वाले जितना फल खाएं, जितना पानी पिएं और जितना सब्जियां खाएं, उतना ही ज्यादा इनके लिए अच्छा होता है।
अगर आपका ब्लड ग्रुप ए बी है तो पंडित जी ब्लड ग्रुप ए बी का संबंध किस ग्रह से है और इनका खान पान कैसा होना चाहिए?
अब बात करते हैं ए बी ब्लड ग्रुप की। आपका ब्लड ग्रुप अगर ए बी पॉजिटिव है या ए बी निगेटिव है तो मामला क्या है? देखिए, ए बी ब्लड ग्रुप जो है वो दो तरह के एंटीजन से मिलके बनता है। जिनकी कुंडलियों में बुध लीड करने लगे या राहु लीड करने लगे, ऐसे लोगों का ब्लड ग्रुप ए बी देखा गया है। ये जो लोग होते हैं ए बी ब्लड ग्रुप वाले, या तो ये मजबूत शरीर के होते हैं या ये सामान्यतः कमजोर शरीर के होते हैं। ए बी ब्लड ग्रुप वालों का पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम आमतौर पर खराब होता है। ए बी वालों को सी फूड, समुद्र वाला भोजन, लिक्विड चीजें और रस वाले फल बहुत सूट करते हैं। ए बी वालों को चाय, कॉफी, कॉर्न, मिर्च और मसालों से परहेज करना चाहिए। तो मोटे तौर पर आपकी कुंडली का जो प्रधान ग्रह है उसकी डिग्री, उसका नक्षत्र देख करके आप एक अनुमान लगा सकते हैं कि सामने वाले व्यक्ति का ब्लड ग्रुप कैसा है। और जो भी ब्लड ग्रुप निकलता है या आता है उसके हिसाब से अगर आप अपना आहार रखते हैं, अपने भोजन में परिवर्तन करते हैं, तो वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा।
अब वक्त है ऐसा क्यों जानने का। पंडित जी, ऐसा कहा जाता है कि मंगलवार के दिन कर्ज नहीं लेना चाहिए, ऐसा क्यों?
कहा जाता है कि मंगलवार को कर्ज नहीं लेना चाहिए, ऐसा क्यों?
देखिए, ज्योतिष में जो मंगल है ना, वो काल पुरुष की कुंडली का लग्नेश भी है और अष्टमेश भी है। और मंगल कर्जा बढ़ाता है क्योंकि छठे भाव से तृतीय भाव का स्वामी है, इसलिए मंगल कर्जे का इन्हेंसर है, कर्जा बढ़ा देता है। जब आप मंगलवार को कर्ज लेते हैं तो कर्जा बढ़ता चला जाता है और चुक नहीं पाता है। मान लिया गलती से आपने मंगलवार को कर्ज ले लिया, आप चुकाने में दिक्कत आ रही है, तो हर मंगलवार को गाय को गुड़ खिलाना शुरू कर दीजिएगा, आपकी मुश्किल हल हो जाएगी।
अब बात मकर राशि की। शनि की ये राशि है। मकर राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
मकर राशि, करियर की समस्या आपकी हल होगी। धन लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं। इस समय आपकी छोटी यात्रा हो सकती है। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा आसमानी।
अब बात कुंभ राशि की। शनि की ये राशि है। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
कुंभ राशि, रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा। मान सम्मान आपका बढ़ता जाएगा। हनुमान जी की अगर उपासना करें तो आपका दिन बेहतर होगा। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा पीला।
अब बात मीन राशि की। बृहस्पति की ये राशि है। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए और पंडित जी इनके लिए आज शुभ रंग कौन सा है?
मीन राशि, स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। करियर में जल्दबाजी इस समय मत करिए। किसी मित्र की सहायता से आपको लाभ होगा। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड़ का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी। शुभ रंग जिसका प्रयोग करके दिन को बेहतर बना सकते हैं वो शुभ रंग आज के लिए होगा लाल।
अब वक्त है लकी नंबर के अनुसार आपका लक जानने का। लकी नंबर एक से लेकर लकी नंबर नौ तक के लिए पंडित जी आज क्या है खास?
बात करते हैं लकी नंबर की। नंबर एक, आज अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। नंबर दो, यात्रा के योग आपके लिए बन रहे हैं। नंबर तीन, धन लाभ के योग बन रहे हैं। नंबर चार, करियर में आपको लाभ हो सकता है। नंबर पांच, आपका विवाह तय हो सकता है। नंबर छह, रुके हुए काम आपके पूरे होंगे आज। नंबर सात, उपहार सम्मान का लाभ मिलेगा। नंबर आठ, करियर में सफलता मिलेगी। और नंबर नौ, धन लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं।
अब समय हो गया है भाग्य पहर का। आज भाग्य पहर का समय कितने बजे से कितने बजे तक रहेगा और पंडित जी इस दौरान हमें क्या करना चाहिए?
आज भाग्य पहर का शुभ समय है रात के नौ बजे से दस बजकर तीस मिनट के बीच में। इस समय में हनुमान जी की कपूर से आरती करिएगा। ऐसा करने से आपके ऊपर जो संकट आ गया है वो संकट टल जाएगा।
अब वक्त है आपके सवाल का। यदि आपके मन में भी सवाल है तो अवश्य पूछिए। उसके लिए अपने जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर भाग्य चक्र एट the rate आज तक डॉट कॉम में भेज दें। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तो पंडित जी सवालों के पिटारे से दूसरा सवाल किसका ले रहे हैं?
अगला प्रश्न हमें नमन भल्ला जी ने लिखा है, लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश से लिखते हैं। सोलह जुलाई उन्नीस सौ छियानवे का जन्म है, चार बज के पैंतीस मिनट दोपहर में, लखीमपुर उत्तर प्रदेश। ये कह रहे हैं कि बड़े लंबे समय से मैं सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहा हूं और जरा जरा से नंबरों से मैं चूक जाता हूं, तो क्या मुझे सरकारी नौकरी मिलेगी या मुझे अब तैयारी छोड़ करके व्यापार की तरफ जाना चाहिए? नमन, आपकी कुंडली बनती है वृश्चिक लग्न की और आपकी राशि बनती है कर्क। महादशा केतु की और अंतरदशा भी केतु की चल रही है। ज्योतिष के हिसाब से साल दो हज़ार पच्चीस में जनवरी से जून का समय बहुत अच्छा है और उस समय आपको गवर्नमेंट जॉब जरूर मिलनी चाहिए। फिलहाल आप एक मूंगा बनवा के पहन लें, आठ से दस रत्ती का मूंगा तांबे या सोने की अंगूठी में, दाहिने हाथ की अनामिका अंगुली में, मंगलवार को प्रातः मूंगा पहनने से आपको लाभ होगा।
अब बात सक्सेस मंत्र की। पंडित जी, आज के सक्सेस मंत्र में क्या है खास?
बात करते हैं सक्सेस मंत्र की। अगर आज आपकी कोई परीक्षा है तो गुड़ खाकर घर से जाइएगा, सफल होंगे। अगर आज कोई इंटरव्यू है तो भी गुड़ खा करके ही जाइएगा, सफलता मिलेगी। अगर कोई महत्वपूर्ण मीटिंग है आपकी तो हनुमान चालीसा एक बार पढ़ लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। अगर डॉक्टर के पास इलाज के लिए या हॉस्पिटल में जाना है तो सिंदूर का तिलक लगाकर जाइएगा, स्वस्थ होंगे। अगर कोई बड़ी खरीदारी करनी है आपको तो नारंगी रुमाल अपने साथ में रखिएगा, आपको लाभ होगा।
अब समय हो गया है शुभ मंगल सावधान जानने का। आज का दिन किस राशि वाले के लिए बहुत शुभ होगा और पंडित जी आज किस राशि वाले को बहुत सावधान रहना चाहिए?
बात करते हैं शुभ मंगल सावधान की। आज का दिन सबसे ज्यादा शुभ होगा कुंभ राशि वालों के लिए। हर कार्य में सफलता मिलेगी, धन का लाभ होगा, चिंताएं समाप्त होंगी। आज का दिन मंगलमय होगा कन्या वालों के लिए। धन की प्राप्ति, करियर की मुश्किलें दूर और धन का लाभ होता दिख रहा है। आज सावधान रहना होगा वृश्चिक राशि वालों को, क्योंकि उनकी सेहत बिगड़ सकती है, चोट चपेट के शिकार हो सकते हैं।
अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। पंडित जी, आपने भाग्य चक्र में इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। अगर आप मुझसे जुड़ करके अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी समस्याओं को ज्योतिष के माध्यम से सुलझाया जाए, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं astro tak पर।